हेलो एवरीवन, मैं Mithun सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आज ट्रेडिशनल के अकॉर्डिंग हम लोग नहीं चलेंगे, आज थोड़ा सा चेंज रहेगा। क्या चेंज है? क्वेश्चन ऑफ द डे आपसे आज पहले पूछा जाएगा। बस आपको यह बताना है कि ओलंपिक, टोक्यो ओलंपिक जो हुआ था उसमें इंडिया ने टोटल कितने मेडल जीते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। दूसरा क्वेश्चन, इंडिया की पोजीशन कितनी नंबर की थी, रैंकिंग इंडिया की क्या रही ओलंपिक, टोक्यो ओलंपिक 2020 में। तीसरा क्वेश्चन आपके सामने ये रहेगा कि ओलंपिक में सबसे ज़्यादा मेडल किसने जीता या फिर सबसे ज़्यादा गोल्ड मेडल किसने जीता, नंबर वन पर कौन रहा। तो ये तीन क्वेश्चन का जवाब आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में कीजिए, एग्जाम में आने वाले प्रश्न हैं। तो यहाँ से देखिए आपको कुछ विनर्स के नाम दिखाई दे रहे हैं। इन लोगों का नाम इसलिए दिखाई दे रहा है क्योंकि इन्होंने क्वेश्चन ऑफ द डे का आंसर सही सही किया है पिछले वीडियो में। तो इन सारे लोगों के नाम को आप यहाँ पे देख पा रहे हो। इन सारे लोगों को टोकरी भर के बधाई। तो चलिए आज की क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, India to host Delhi region security dialogue on Afghanistan. देखिए हम लोग अफगानिस्तान के साथ बातचीत कर रहे थे नवंबर के टाइम में, जब तालिबान ने अफगानिस्तान को चारों तरफ से घेर लिया था, वहाँ की जो कैपिटल है उसे भी घेर लिया था। तो देखिए हम लोग कर रहे थे लेकिन ये ज़्यादा कुछ हुआ नहीं। देखो यहाँ से आप देख पाओगे, India to host N S A level conference on Afghanistan, ये हम लोगों ने किया 10 नवंबर को। लेकिन अभी तो फ़िलहाल अगर रियल सिचुएशन देखा जाए तो अब कुछ बचा नहीं है और तालिबान ने पूरे अफगानिस्तान पर कब्जा कर लिया है। और जो अफगानिस्तान के प्रेसिडेंट थे और भी जो इम्पोर्टेंट ऑफिशियल थे सारे देश छोड़कर भाग चुके हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। Which country recently launches three new remote sensing satellite. तो देखिए तीन नए रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट किसने लॉन्च किया है? तो देखिए मैंने कहा ना बार बार चाइना बहुत आगे बढ़ रहा है इसमें, तो राइट आंसर आपका चाइना ही होगा। यहाँ से आप देख सकते हो, ये देख लो, चाइना ने ही तीन नए रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट को स्पेस में जो है लॉन्च किया है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए। आपके सामने ये रहा, आपको बस ये बताना है कि किस स्टेट ने 1544 करोड़ रुपीस जो है कोविड, देखो यहाँ से ई सी आर पी का मतलब क्या हुआ, इमरजेंसी कोविड या फिर कोरोना आप समझ लो, आर फोर हो गया रिलीफ और आर पी फोर पैकेजिंग। तो किसने ये पैकेजिंग की अनाउंसमेंट करी है? तो दिल्ली गवर्नमेंट कहाँ है, ये राइट सी नंबर, तो इसका राइट आंसर सी होगा। दिल्ली ने जो है कोविड से बचने के लिए इतने रुपए की अनाउंसमेंट करी है, यहाँ से आप देख सकते हो। और यहाँ से देख सकते हो फुल फॉर्म आप, शायद वेट ए मिनट, हाँ ये रहा इमरजेंसी कोविड नाइन्टीन रिस्पॉन्स पैकेज। देखो यहाँ से आपको फुल फॉर्म भी दिख जाएगा ये वाला लाइन। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, किस वेस्ट इंडीज़ के ऑलराउंडर ने हाल में ही अपनी रिटायरमेंट अनाउंसमेंट कर दी है, अनाउंस कर दिया है? तो देखिए ये क्या ब्रेथवेट थे, ड्वाइन ब्रेवो थे, केविन जेम्स थे या फिर सिमरन हेटमायर थे? तो देखिए ये जो राइट आंसर होगा ना वो होगा option number B, Dwayne Bravo ने अनाउंसमेंट करी है अपने क्रिकेटिंग कैरियर का। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। उससे पहले देखिए आप लोगों के लिए बता दूं, जो लोग लास्ट में आखिरी के दस दिनों में प्रॉपरली मेरा नोट्स पढ़कर भी काम करना चाहते हो, जिनके पास कुछ नहीं है पढ़ने के लिए फॉर्म भर दिया है, तो देखिए जो नोट्स फोर नाइन नाइन का था वो अब हो चुका है टू फिफ्टी का। जी हाँ, हाफ प्राइस पे आपको अब ये नोट्स मिल जाएंगे। ऐसा इसलिए है क्योंकि आपके पास समय कम है और टाइम को अपने मनी की तरह ट्रीट करना चाहिए। तो टू फिफ्टी में आप नोट्स को परचेज कर सकते हो और हंड्रेड रुपीज़ में प्रीवियस ईयर पेपर आप ले सकते हो। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर लीजिए। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh. तो चलिए पेपर के लिए आप इंक्वायरी कर सकते हो। अब देखिए वन ग्लोबल वियतनाम समिट किसने करी है? तो देखिए फ्रांस कहाँ है, ये रहा ऑप्शन नंबर सी, फ्रांस ने ये सबमिट किया है। यहाँ से आप देख पाओगे France to host one global Vietnam summit. तो सब ये जो है पेरिस में हुआ था, याद रखिएगा इस बात को, ये कहाँ हुआ था? पेरिस में हुआ था। आगे बढ़ेंगे, Who has release the revised PCA framework for banks. तो देखो जहाँ पे भी बैंक्स वगैरह की बात आएगी ना, तो फ्रेमवर्क वगैरह या फिर रूल रेगुलेशन कौन करता है? आरबीआई। जी हाँ, मदर ऑफ ऑल बैंक। जी हाँ, पूरे ऑल ओवर इंडिया के जितनी बैंक है उसकी माँ कौन है? आरबीआई है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। तो कहाँ है answer? Option A is the right answer. आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए। यहाँ से देखिए, the chief minister of which state has release the book Modern India. Modern India नाम की एक बुक है, उसे किसने रिलीज किया है? देखिए लिखा नहीं है, रिलीज किया है। तो देखिए ये जो राइट आंसर है वो है हरियाणा के एक आईपीएस हैं, उन्होंने आईएएस हैं, उन्होंने ये बुक लिखी थी। देखिए मैं दिखा देता हूँ आपको, मॉडर्न इंडिया का जो बुक है वो लिखा है पूनम दलाल दहिया ने। और ये बुक किसके लिए लिखा गया है? ये बुक लिखा गया है जो आने वाले जो सिविल सर्वेंट बनना चाहते हैं, यानी कि आईएएस आईपीएस बनना चाहते हैं, उनके रिगार्डिंग ये तैयारी करने वाली बुक है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन के लिए, India and which country has recently announce the opening of seven more trade entry and exit gates. तो देखिए हम लोग भूटान के साथ बहुत ही फ्रेंड हैं और आपको जानकर हैरानी होगी कि भूटान जो है ना, भूटान के सारे भूटान के सारे जो फॉरेन मामले हैं ना हम लोग देखते हैं। भूटान को बहुत सारी सप्लाई हम खुद करते हैं, भूटान को हम छोटे भाई की तरह ट्रीट करते हैं। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए, Which of the following country has test fire the infallible missile detection system on a large scale. तो देखिए ये काम जो है यहाँ से आप देख पाओगे इसराइल कर रहा है, टेस्टिंग वगैरह का काम इसराइल भी बहुत जोर शोर से कर रहा है। सी इसका राइट आंसर होगा। यहाँ से आप देख सकते हो Israel test massive infallible missile detection system. और इनका तो आयरन डोम है जो कि बहुत ही फेमस हुआ था जब इनके साथ फिलिस्तीन के साथ इनका वॉर हुआ था हाल में ही रिसेंटली, उस समय जो है जो आयरन डोम था वो बहुत न्यूज़ में था, आप लोगों ने देखा भी होगा।
Which medal has Akash won in world championship? World championship में आकाश कुमार ने कौन सा पदक जीता है? ये ब्रॉन्ज है, सिल्वर है, गोल्ड है या फिर नन ऑफ these है? तो देखिए यहाँ से आप देख पाओगे आकाश कुमार ने जो है ब्रॉन्ज मेडल हम लोगों के लिए सिक्योर किया है। यहाँ से आप इनकी इमेज भी देख पाओगे और इनका जो कैटेगरी है वो है फिफ्टी फोर के जी के लिए ये खेलते हैं। आगे बढ़ते हैं और finally the quick points of the day की बारी आ गई है। रिसेंटली विच स्टेट्स, देखिए सबसे बड़ी बात है ना कि देखो यहाँ पे आप देख पाओगे कि एक ऑयल है जिसे जीआई टैग मिला है, ज्योग्राफिकल आइडेंटिटी, वो है उत्तराखंड। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। देखिए पूरे भारत में फर्स्ट इंडियन कौन मेल, मेल क्रिकेटर है जिसने जो है बिग बैश लीग के लिए साइन किया है, तो वो है उन्मुक्त चंद, जिन्होंने इंटरनेशनल कैरियर को अलविदा कहा और वो अब बिग, बिग बैश लीग में खेलेंगे। A glacier located in which region has been named Glasgow Glacier to mark the COP twenty six summit? तो क्या अंटार्कटिका का ये नाम रखा गया है। तो ये क्वेश्चन थे, और भी क्वेश्चंस और भी वीडियोस आपको जल्दी ही जल्दी फ्रिक्वेंटली देखने को मिलेगा। नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और अपने दोस्तों तक इसे जरूर शेयर करें। Thank you so much for watching this video, have a good day.